नमस्कार आदाव एंसास्रियकल हाई फ्रेंज अब लोग सब कैसे हो आज का जो सेशन है लर्निंग क्यूबेस का पार्ट फॉर इसमें हम डिस्कस करते हैं आज कैसे हम लोग मीडी ट्रेक करते हैं जल्दी से हम लोग देख लेते हैं से बनाते हैं browsing इहाँ पे पैनल है इस पैनल हम लोग राइट अडिक करते हैं पीछले सेशन पर हम लोग एड आडियो ट्रेक करके देखा था आज हम लोग add instrument track करेंगे ठीके तो add instrument track हम जब करते हैं तब यहाँ पे मेरा बहुत सारी instrument आ जाते देखिए तो मन लिजे कि मैंने मैंने स्पेक्ट現在 का स्टाइल्स लेता हूँ तो स्टाइलीस हम select करेंगे stereo out और add track करेंगे जैसे कि हम add track करेंगे यहाँ पर मेरा एक track open हो जाएगा जैसे कि दीघाता हूँ यह वाला track देखिए यह वाला track open हो गया ठीक है, यह मतलब मैं यहाँ पे MIDI record कर सकता हूँ यह एक instrument हम ले सकते हैं, कोई भी जैसे कि देखिए यहाँ पे edit करता हूँ, host sing करता हूँ, यहाँ पे channel जाके, यहाँ पे बहुत सारे instrument हैं मान लेता हूँ, देख यह वाला loop तो अभी अगर अभी अगर यह वाला loop मैं लेता हूँ तो यहाँ से हम लोग यहाँ पे drag करके drop कर देंगे अभी हम सुनते हैं इसको solo कर गे ठीक है, ऐसा करते हैं दूसरा, और एक चीज़ कर सकते हैं क्या चीज़ कर सकते हैं देखिए, यहाँ पे और एक purity का एक और एक से track मैंने बनाया instrument track करके, तो यहाँ पे भी आप keyboard से आप record कर सेथे, जैसे कि देखिए मैं अगर हम record करते हैं इसको solo करता हूँ और इसको record करता हूँ, record जब ही मैं on कर दिया, तो मतलब यह वाला track recording के लिए तयार है अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे record बटन को click करेंगे, कर दिया, अब दे, सुनिए देखिए, मैंने keyboard connect कर लिया, अभी मैं यहाँ पे record करना चाहता हूँ, तो start करते हैं यह वाला track रेडी है, start करते है दुकिए देखिए तो मैंने अभी keyboard से यह वाला track record कर लिया, तो ऐसा तरह से हम मारा MIDI record होता है, ठीक है, सुनते है एक बर ठीक है, तो चलिए, यह वाला तो हो गया मेरा MIDI record, delete कर देता हूँ, कि हाँ पे, मैं यहाँ पे एक अलग से track record किया था, देखिए, सुन लिए जैसे कि हम लोग को filler देना है, कहीं पे और एक melody create करना है, तो मैं यहाँ से कर सकता हूँ, add instrument track करके, कोई भी track, यहाँ पे दो option है, एक mute है और एक solo है, कहीं पे भी आप, अगर मान लिए यह वाला track को आप सुनना चाहते हो, तो solo करके सुन सकते है, solo मतलब single, यह देखिए, ठीक है, यह solo हो गया, अगर आप solo को मान लिजी कि यह तीन-चार solo मैंने करके रखा, तो अगर मैं solo को हटना चाहता हूँ, one shot में, तो मैं यह वाला solo को क्लिक कर दूँगा, उपर से, यह वाला panel पे मेरा solo को क्लिक करूँगा, तो सब चल जाएगा दिए, ठीक है, अगर आप कोई भी track को म्यूट करना चाहते है, तो इसमें मन लिजी कि यह वाला मेरे को सुनना नहीं है, कीक को, तो मैं म्यूट कर सकता हूँ, अब यह नहीं सुनेगा, सब स्टेक सुनेगा, बेदर्द, बेमुरावत, देखिए, यहां पे कोई signal नहीं आ रहे है, ठीक है, सारे में signal आ रहे है, ब तो आप की ते रहे है, सीलेरलि अगर सारे मूट को हताना है, तो एक एक कर के भी हता सकते है, और नहीं तो यह वाला म्यूट को हम बंद कर देंगे, सारे म्यूट चला जाएगा, छीक है, तो मैं यह वाला ट्रेक को मेरे को नहीं चाहिए, फिल for the timing, तो यह वाला ट्रेक मेर करकेंगा ऐसा नहीं है कि मरें कोई फ्री स्पेस में करना है नौ्ट रिक्व害 अब कहीं पर यहां पर कर सकते हैं तो यहां परạtक किजsm biggest track में एक ट्रैक किजमेंट तो इंस्ट्रुमेंट ट्रेक किजिए तो इंस्ट्रुमेंट किरीट ہو जाएगा जब create हो जाएगा instrument track उसके बाद आपने उस track में जैसे कि यहाँ पर create कर लिए instrument track और यहाँ इसमें यह वाल instrument track और यहाँ पर कोई भी instrument को आप call करके उसमें media बजा सकते हैं अभी हम लोग सिखेंगे कि देखिए जो जितना भी हम लोग discuss कर रहे हैं सारे real time कर रहे हैं मतलब मैं अगर आपको एक एक करके button का बोलते जा रहा हूं तो बाद में आप भोल भी सकते हो बट ऐसा नहीं चाहता हूं मैं चाहता हूं कि जीतना भी मैं करूंगा और real time करूंगा real time के साथ उसके implementation भी दिखा दूंगा so that you just aware of the requirement of specific tools where we just going ahead and need to use that one okay तो देखिए जैसे की ये वाला vocal को सुनिए सुनिए similarly मैं और एक गाना गाया मनली जी कि ये portion मेरे को अच्छा लगे ये portion मैं ये वाला track पे देना चाहता हूं मैं क्या करूंगा तो अगर काट करने के लिए देखिए यहां पे scissor tool है split ठीक है यहां पे अप लेंगे यहां पे जाके आप काट कर सकते हो provided snap अगर on हो तो use quantize यहां पे select कीजिएगा तो ये free movement होगा otherwise यहां पे अगर आप beat कीजिएगा देखिए beat पे move होगा सारे जगे में beat में कटेगा अगर आप बीच में यहां पे कटना चाहते हो तो इस portion पे आ जा रहा है अगर यहां पे बार होगा तो क्या होगा देखिए यह देखिए बार पे चला जा रहा है मतलब अप इस middle पे आप कटना चाहते हो बड़ नहीं हो रहा है तो इस case में आप क्या करेंगे इस case में अगर मान लीजी कि आपका बार selected हो already तो इदर अपने यहां पे जाके use quantity कर लीजे तो यह free movement हो जाएगा अब जाकी यहां पे cut कर सकते है क्योंकि मेरा को यह वाला phrase चाहिए इस track में तो यहां पे मैं cut कर सकता हूँ यहां पे cut किया और यहां पे तो already cut है तो मैं इसको उपर में लगा सकता हूँ और control Z और माल यही की bar है देखिए सब कुछ मैं real time बोलते जा रहा हूँ अगर bar selected है फिर अप क्या करोगे तो फिर बार बार में move हो रहे है तो यह बीच में आप cut नहीं पा रहे हो तब अप control प्रेस करके रखिएगा control keyboard से control प्रेस करके रखा देखिए free movement हो गया अभी प्रेस कर रखते रखना पड़ेगा आपको छोड़ना मत फिर यहां पे आप cut कीजिए cut कर दिया हो गया cut फिर आप keyboard से देखिए scissor को लेके जाना पड़ेगा बापस अब यह वाला में जा सकते object selection और इसका जो shortcut है normal sizing का देखिए one है keyboard से keyboard से one प्रेस कीजिएगा तो यह आ जाएगा आगया अब इसको उपर लेके जा सकते control प्रेस करके कीजिएगा ऊपर तब सारे जैसे निची है वह ऐसे उपर हो जाएगा हीलेगा नहीं मलब ऐसा हीलेगा नहीं मालय淨 की ऐसा था आगर आपने ऊपर लेके जारे तो हील जा रहे बनाल पर्फेक्ट ऊपर नहीं जा रहे तो पर्फेक्ट ऊपर लेके जाने के लिए मैं इस प्रेस करके रखूंगा और उपर उसको प्रेस करके left click प्रेस करके keyboard से माउस से मैं लेके चला जाएं ऊपर ठीक है पर मैं लेकिए यह वाला वोकल दोबरा अल्लेडी है गानों में तो फिर आप क्या कर जी कि यह वाला सिलेक्टड है कंट्रॉल डी देखिए बाजू में आ गया और डूब्लीकेट ठीक है कंट्रॉल डी मनलब डूब्लीकेट चलिए यहां पर आ गया अच्छा और एक चीज मैं दिखाता हूं मान लिजिए कि यह वाला ट्रैक में तो मेरा सिजट टूल का दिखा दिया अच्छा अभी आप देखिए मैं बार सिलेक्टड है यहां पर मेरा स्नैप होने तो मैं कंट्र अभी है दे और एक चीज़ है यहां पर सिजट मान लिजी कि यह वाला पॉर्शन के इस मियां पर मेरे को काटना है तो मेरे को सिजट टूल लेना है तो बार बार क्या मैं सिजट टूल में क्लिक करते हो करूंगा नहीं फिर मैं क्या करूंगा और प्रेस करूंगा जैसे कि करूंगा, तो ये PCR TOOL आ जा ले, ठीक है, अब देखिये all printed करूंगा, तो यहाँ पर आप कर सकते हैं, ठीक है, नहीं, तो और एक चीज कर सकता है, आप यहाँ पर सिर्ट कर सकते हैं, और यहाँ पर कर सकते हैं, जैसे अब ही मैं यहाँ पर क्या करता हूँ जब यह काटना जोरना इसका काम होता है तो फॉर्ट टाइम जहाँ पर जूरुवत नहीं है अगर क्लीन करना है ट्रैक को तो इस टाइम पर क्या करते हैं हम लोग स्नैप को आफ कर देते हैं मेरा सूबी दा हो जाते है आप देखिए, यहां पर मैं alt करूंगा, कहां ची आ रहा है, यहां पर काट कर लिता हूँ, ठीक है, इसका मलब यह track, यह दो अलग हो गया, यह दो रहा स्लाइस हो गया, अब ही मैं चाहता हूँ, यह दो स्लाइस मैंने तो कर दिया, इसको हम क्यों स्लाइस करते हैं बिच-बि कैसे काटना है, फिर होई, यहां पर काटना है, तो फिर alt प्रेस करूंगा, मेरा सिज़र टूल आ जाएगा, यहां पर क्लिक कर दूँगा, यह वाला noise है मेरा, ठीक है, सुन लीजे, noise क्यों है, देखा, इसको मैंने लूप किया और उसको बजाया, देखूं, यहां पर कोई वोकल नहीं है, कुछ नहीं है, तो यह मेरे को नहीं है, डिलिट कर दूँगा, मैं सिलेट करके डिलिट हो गया, अभी मैं इसको ठीक alignment कर दूँगा, उपर का जैसा, हो गया, खतम, यहां पर मैं fade out कर दूँगा, थोड़ा सा, अब देखिए यहां पर, यह एक्चली बता द पहले से ही, एक बर, देखिए, यहां पर मैं कर देता हूं, यहां पर भी मैं कुछ नहीं चाहिए, यह clean हो गया, अच्छा, यह क्यों बता रहा हूं, अभी थोड़े दिर में पता चल जाएगा, इसका align कर देता हूं, तो यहां पर देखिए, यहां पर जो sliding जो बार है, इस intelligent ऐसा DAW है, अगर माली जी यहां पर काट हो गया, तो अगर आप, माली जी की इसको डिलिट कर दिया, example, इसको अगर आप इस जाएगा में, यह जो corner में जो button है, इस button को click करके, left click करके, अगर आप left, बाहे तरब लेके हैं, देखिए, सारे पूरा track मेरे पास है, अगर मैं delete क कर दिया था, बट फिर भी मेरे पास है, यह इतना intelligent है, कहीं पर भी कुछ भी cut कर सकते हो, तो इसको इधर उधर आप करोगे, तो पूरा track बापास आजाएगा, okay, तो यह ता, अभी मैं क्या करूंगा, यहां पर मेरे को clean करना है, क्यों कर रहा हूं, थोरे दिर में पता चल यहां पर भी मैं clean कर लेता हूं, क्योंकि इसका बाद मेरा noise है, बस, कर लिया, ठीक है, अभी यह सिर्फ यह वाला दो, यह slice और यह slice को मेरे को जोरना है, तो मैं क्या करूंगा, इसको select करूंगा, control प्रेस करकी इसको भी select करूंगा, ठीक है, यह glue टूल लूंगा, और इसको उपर, किसी का भी उपर मैं दे दूँगा, देखिए, glue होगे, ठीक है, फिर one प्रेस करूंगा, बापस object selection tool चलायागा, ऐसे भी आप कर सकतो, दूसरा तरीका, मतलब यह जोरने का तरीका बनाया है, ठीक है, बता दिया, और एक चीज़ देखिए, देखते देखते पता चल देखिए, यह selected है, यह भी selected है, अगर आप इसको fade out करोगे, यहां से corner में, तो दोनों एक साथ fade out हो जाएगा, देखिए, यहां पे भी हो रहा है, यहां पे भी हो रहा है, ठीक है, तो selection है, अगर जितना भी track होगा, तो एक ही साथ काम करेगा, अभी यह है, यह selected है, तो फिर U press कर रहा हूँ, U मतलब मेरा bounce हो रहा है, यह bounce यहां पे audio में bounce selection, देखिए, bounce selection audio में के अंदर bounce selection है, और bounce selection का shortcut है U, मतलब दो track को मेरे को select करना है यह भी select किया यह भी control प्रेस करके यह select किया फिर you press किया keyboard से replace yes देखिए मेरा bounce होगे ओके now यह भी चीज clear कर दिया now हम क्या करेंगे यह जो portion मने गाया था इस track पे यह वाला track पे तो मेरे को चाहिए कि यह portion मेरे को replace करना है with this slice क्या करेंगे बहुत मज़ेता चीज है देखि लिए हम पहले क्या करेंगे snap को on करेंगे beat select करेंगे ठीक है मलब beat beat पे मेरा होगा अभी मैं चाहता हूँ कि यह जो phrase गाया सुनिये यह जो phrase यह वाला यह phrase मैंने सही गाया ठीक है मल लिए भी यह क्या भी यह क्या यह रंग लाई यह वाला portion मेरे को यहां से करना है बट मेरे पास पूरा track ही है यहां पे नीचे पूरा slice बट मेरे को सिर्फ यह वाला को replace करना है क्या करेंगे हम क्या करेंगे इसको select करेंगे control उपर लेके आएंगे ठीक है आप देखिए control प्रेस करते रखेंगे और इसको हिलाएंगे देखिए नीचे वाला भी दिखा रहा है उपर वाला भी दिखा रहा है रइट इसका नीचे वाला भी दिखा जो fade out हो रहा है मतलब और उपर वाला जो original है आप देखिए नीचे के साथ उपर मेरे को मिला देना है मिला दिया है ठीक है हो गया खतम अभी मेरे को beat select करके रखना है और यहाँ पे snap on मैं क्या बोला था कि यह वाला phrase यह वाला word मैंने सही गया था पीछला vocal में बट इस इस portion को change करना है तो मैं अभी क्या करूँगा control प्रेस करूँगा इस corner पे select करूँगा left click control प्रेस करते हुए right hand side कितना दूर यहाँ पे bass जो इस phrase में अब सुनिये इस पीछले vocal का यह रहे जाएगा ना vocal का यह रहे जाएगा सुनिये भी यह क्या रंग लाई ठीक है मैं अभी चाहता हूँ कि नहीं यह भी मैं गलत गया था भी है तो मैं फीरोई करूँगा left click control प्रेस आगे आप सुनिये भी यह क्या रंग लाई ठीक है अच्छा अभी और एक चीज़ है देखिए बहुत इंट्रेस्टिंग है मान लीजिए कि आपको यह सुनिये ठीक तरह से भी यह क्या रंग क्या रंग सुनिये यहाँ पर आँ रंग आँ रंग अच्छा मेरे को चाहिए लग रहा है कि यह वाला वोकल के रंग जो आँ पर बोला वो सही नहीं लग रहा है बट इहाँ पर रंग जो वहाँ पर बोला इस वोकल पर जब मैंने दूरे वाट टेक किया था उसमें मेरा रंग सही है मैं क्या करूँगा बट अगर आप देखिए यह दो वोकल यह जो दो वाड है यह दो के अंदर में गैप था इसलिए अपनी इसली इसको फिट कर दिये रइट अगर आपको एक ही वाडिंग में है देखिए अब इसमें यह वाला जो है यह क्या रंग लाई तो कोई गैप ही नहीं है एक वान फ्रेज है बाट उसके अंदर में विसर्फ यह क्या रंग मेरे को चेंज करना है क्या करें चलिए करते हैं और प्रेस करेंगे इसको काट कर लेंगे पहले इसको हम ग्रेट को आफ ए साई ग्रीट बोलता जा रहा हूं बार बार स्नैप को आफ पहले मैं इसको काट कर लेता हूं फिर क्या करूंगा कांट्रोल प्रेस करके उपल लेकर आउँगा ठीक है अब देखिए देखते रहिए मैं यहां पे हटाते जा रहा हूं देखिए यहां पे रंग है सुने अभी देखिए किया रंग जहां पर होँ एक जारकिंग आ रहे है सुनिये देखिए सुनिये इस जगह मै इस जगह मैं इस जगह में एक न्यौइज आ रहे है सुनिये आ रहा है ना तो अगर यह से गाने में रहेगा तो फिर तो प्रॉब्लम है जो सुनने को अच्छा नहीं लएगा फिर हम क्या करेंगे इसको हम इनलर्च करेंगे इनलर्च कैसे कर रहा हूं मैं एनलर्च कैसे कर रहा हूं मैं एज से इनलर्च कर सकता हूं कीबोड से एज और जी से मैं स्कुईज कर रहा हूं और लेफ्ट क्लिक यहां पर करूँगा प्रेस इस बार में और नीचे करूँगा लेफ्ट क्लिक करते हुए मैं नीचे करूँगा माउस को देखिए बढ़ ये ग्राफ जो है ये ग्राफ मिलना चाहिए देखी यहाँ पे यहाँ पे यह उपर नीचे उपर नीचे उपर नीचे फिर उपर मतलब ये तो उपर में ये वाला पोर्शन जो उपर है और ये वाला जो पोर्शन उपर है इस दोनों को मिला देंगे यहाँ पे ऐसा करके मिला लेंगे ठीक है और उटबारा कर लेते हैं यह देखिए यह वाला पॉर्शन मीली गए अभी सुनते हैं इससे भी नहीं होता तो और भी एक तरीका है देखिए जर्किंग चला गया ठीक है पहले क्या था कया रंग यहां पे दो frequency मैच नहीं हो रहे तो मैं क्या करकिया पर जैसे आ रहें ओपर धा है इसका मंदोग फिर उपर नहीं जाएगा, फिर तो नीचे आना चाहिए तो अगर烏वर जा रहें यह निचे आना चाहिए तो engineered अगर भी एपर और सुछ तो आपको मेच करना है तो यहां पर लेकर आना पड़ेगा उपर का और यह वाला उपर जो इंची और यह वाला उपर पर ऊपर वरलैप करना है मैनुवाली एक तरीका हो गया अब यह आपको सब्सक्राइब को मिलेगा बाट फिर भी आपको देख अगर आपको लगे कि नहीं मुझे एक जर्किंग ला रहा है ऐसा तो नॉर्मली कोई भी इसारे प्लागिंज आ जाएगा तो आपको समझ में नहीं आएगा बाट अब को अगर लगे कि नहीं इसमें भी प्रॉब्लम है तब क्या करेंगे देखिए हम क्या करेंगे यहां पे ना इस जाएगा पे यह जो यह मैंने वोकल बाद नीचे से उपर लेके आया था यह मेरा पहले से था मैं यह वाला वोकल में इस जाएगा में काट कर दूँगा मतलब आल्ट प्रेस करूंगा इस जाएगा में काट कर दूँगा correct मतलब देखिए यह वाला जो original vocal था इस vocal में दो पार्ट हो गया, यह पारा पार्ट यह वाला पार्ट हो गया correct, अभी मैं क्या करूंगा इसको यहां से बंद कर दूंगा बंद कर दिया नीचे को उपर ले क्या हो आप देखिए देखिए यह ओवरलेप हुआ थोड़ा सकीजिए आद देखिए यह अभी यह स्लाइस और यह स्लाइस के अंदर एक मनला बहुत ही थीन एक वैर जैसे गैप आया राइट इसको हम कैसे करेंगे इसको मैच कराना है क्या करना है देखिए अभी हमारे पास दो स्लाइस हो गया मैंने नीचे वाला स्लाइस को उपर लेके आया इसका जो एक्जिस्टिंग स्लाइस है उसको मैंने बाहर कर दी मलब बंद कर दिया यह वाला कर देंगे तो यह वाला बंद हो जाएगा यह वाला यह से करेंगे तो यह आ जाएग अभी मेरे प्रेस ये वाला Slice ये वला Slice जोरना है क्या करेंगे हैं यहाँ पे हम कोई भी Slice में Select करते हुए X प्रेस करेंगे x कीबोर्ड से ऐसा X किया क्या हुआ देखते हैं यह देखे यह यह वाला, इसको बोलता है Cross fed यह क्या करते हैं यह जो graph बना जो हम लोग कुछ दिर पहले manually sync किया था दो graph के बीच मतलब ये वाला slice और ये वाला size का जो graph मैंने दिखाया था ये continuous होना चाहिए जो मैंने slit किया था ये ही चीज हम cross feeder से कर रहे हैं तो ये cross feeder आपको छोटा कर दीजे क्योंकि ये वाला slice के अंदर आपको चाहिए होगा add देखिए क्या कर रहा है cross feeder यहां से लेके आके फिर उपर से नीचे लेके आया मतलब ये uniform कर दिया अभी वाजारकिंग आपको नहीं मिलेगा सुनिए ठीक है clear हो गया अब सुनते हैं इसके साथ या रंग लाई इसको बोलता है cross fed तो ये भी बहुत बहुत important है तो हम लोग क्या क्या सिखा इस session में काट करना सिखा paste करना सिखा control D किया था along with the snap मैंने paste किया snap को on करके यहां पे paste किया था paste करके मैंने यहां पे लेके आया था याद है यह वाला चीज देख लीजिएगा पीछे गर के एक बर control Z करके पहले में लेके चलाता हूँ एटा ठीक है control Z अचा है और एक चीज़ है control Z मनलब पीछले है जो अपने जो भी है मनलब यह तो Excel का है है cart paste control C control B यह सब Excel में जो चलते हैं Microsoft Excel में ठीक है तो यह सीखा अच्छा वोकल को कैसे process करना है वो भी थोरा सा सीखा है कि कि यह से मेरे को यहां पे जो voice मैंने एक किया क्या बोलते हैं आपको clean किया जो noise है जो noise को मैंने दिखाया वे यह करके loop करके जो noise है वो मैंने cut दिया था ठीक है उसको मैंने कैसे remove करना है वो भी मैंने बोल दिया आपको आच्छा यह चीज बोला है glue करना सिखा दिया दो slice के बीच कैसे glue करना है जैसे कि यह वाला glue tool से भी कर सकता हूँ और bounce भी कर सकता हूँ दोनों selected करके EU करके जैसे कि हम यह पर audio में जाके bounce किया था bounce selection यह भी मैंने सिखाया और एक चीज जै मैंने सिखाया जो है ना और एक चीज मैं आपको बताने जाओ अभी मान लीजिए कि बहुत बहुत अच्छा चीज है देखिए मैं चाहता हूँ कि यह दो trackी मेरा अभी अगर दो track एक साथ बज़ेगा तो क्या होगा सुनिए देखिए एक साथ बज़े रहा है रइट अच्छा अभी मैं चाहता हूँ कि यह वाला track second track का यह चीज बज़ेगा पहले तेरी आशे की भी है क्या रंग लाइए ठीक है उसके बद ऊपर से बज़ेगा फिर मैं क्या करूंगा तो मतलब यह पहला portion मेरे को नहीं चाहिए बट मैं delete भी नहीं करूंगा यह वाला मैंने delete भी नहीं करूंगा बट यह वाला बज़ेगा नहीं क्या करेंगे इसको हम लोग mute कर देंगे तो mute करने का क्या है आल्ट aim मतलब इसको select करके आल्ट aim करेंगे तो यह mute हो जाएगा ठीक है अब देखिए यह वाला track को मेरे को नहीं चाहिए यह दोनो Ctrl C किया है दूजरा वाला सी Ctrl C किया Ctrl प्रेस करके यह वाला दोनों एक साथ select हो गया अब मैं alt aim कर रहा हूँ अब सुनिए यह वाला बज़ेगा सिर्फी उसके बाद यह वाले बज़ेगा तेरी आशिकी भी यह क्या रंग लाई अफा मैंने की तूने की ठीक है यह disable हो गया यह भी disable कर दिया मैंने अभी आप चाते हो अच्छा mute करना सिखा दिया और एक चीज़ा है mute यहां से भी कर सकते हो माल जी कि यह वाला आपको नहीं चाहिए यह वाला portion तो आप जाके यह कर सकते हो देखें Mute यह वाला tool ले लिया Mute यहां पर जाके click कर दिजिए Mute हो गया ठीक है CTRL Z बापास 1 select करेंगे तो object selection tool हो गया अभी आप चाहते हो कि यह वाला track ही नहीं बज़े तो इदर आप इसको mute करके रख सकते हो और आप इसको right click करके इस track के अंदर right click करके disabled track कर सकते हो disabled track में अरे duplicate कैसे बना दिया स्वारी यहां पर right click करके defining disable track यह disabled ł June अबदेखो डेखो कोई signal नहीं है यहां पर इसकोई पर कोई सिगनल नहीं है तो यही था आज का क्लास बहुत सारी इंफर्मेशन एक साथ दे दिया एक एक करके नोट डाउन कीजिए चाहे तो आप नोटपेड भी मेंशन करके रख सकते हो यह रियल टाइम मैंने बताया जाके आप बारबात देख सकते हो तो सो देट और एक ची अब यह वाला ट्यूटोरियल देख रहे हो उसके टाइम में रियल टाइम आप आपका क्यूमेस में जाकी कोई भी प्रोजेक्ट लेके काम कीजिए एक बार तो क्लियर हो जाएगा एक दम जो उस टाइम पे जो मन के अंदर में घुश जाएगा वो चीज जो निकलने का आप काम करेंगे तो यह चीज अपका अंदर में बैट जाएगा पूरा तो आपको इजी हो जाएगा नेक्स प्रोजेक्ट में काम करने के लिए तो इतना दूर तक थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग आडियो इंजिनिरिंग परिवार और मेरे साथ जूटते रहिए और गजर को सपर्ट कीजिए बहुत सारे मेरा दोस परिवार में आये हैं जूरे है वो भी वीडियो देख रहा है बहूत अच्छा अच्छा कमेंट्स पी मिलरह है थैंक्यू सो मच फॉर लाव फॉर यूर अच्छा लागए तो फिलीज सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को ज आप जाके पूछिए कि यह चीज है तो मैं कुशिस तो करता हूं सारे जितना भी कमेंट्स आते हैं उसका अंसार देने के लिए तो मैं भी ट्राइ करूँगा मेरे तरफ से जितना हो सके मैं पूरी करूँगा तो फॉर दाइमिंग अब लुक सर्ब खूश रहिए मजे में रहिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं थैंक्यू सो मच और पीस आउट